Hello traders, welcome back to your channel. So जैसे कि आप जानते हैं, चैनल पे हम डॉलर इंडेक्स, गोल्ड और सिल्वर के इंटरडे टारगेट्स डिस्कस करते हैं। तो आज के लिए बात कर लेते हैं। आज के लिए हमने लेवल्स मार्क किए थे 102.869 और लोअर लेवल था 102.754। तो ये दो लेवल्स थे, हमने डिस्कस किया था जो भी लेवल ब्रेक होगा उस का हमें ट्रेड देखने को मिल सकता है। तो मार्केट ऑल्दो बीच बीच में ही रही है, साइडवेज ही रही है, गैप डाउन ऊपर हुई थी लेकिन साइडवेज ही चलती रही है। साइडवेज भी इसलिए चलती रही है क्योंकि आज सीपीआई का दिन था और सीपीआई जो है आ, उसकी वेट में ही सारे के सारे जो ट्रेडर्स हैं वो बैठे रहे थे, इसीलिए जो है मार्केट ज़्यादा मूव कर ही नहीं पाई। यहाँ से आप देख सकते हैं मार्केट ज़्यादा मूवमेंट नहीं ले पाई है, ठीक है। और इसके बाद अगर यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे देखिए ये ट्रेंड लाइन जो है मार्केट को काफ़ी स्ट्रांगली सपोर्ट दे रही थी। यहाँ पे भी मार्केट इसके आसपास आते हुए सपोर्ट लेती रही, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया और यहाँ पर जब सीपीआई का डाटा आया तो मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग अप मूव लिया है, ठीक है। तो सीपीआई के डाटा की वजह से अप मूव आया, हमारा बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट हुआ। यहीं से फर्स्ट, सेकंड और यहाँ पे हमारा जाके साढ़े छः के अराउंड थर्ड टारगेट भी हिट हो गया, ठीक है। तो ये हमारे लास्ट लेवल था जिसको मार्केट ने आज हिट कर दिया है और डाटा की वजह से हुआ है। और ये हमने आपको वीडियो में बताया भी था कि डाटा की वजह से हमें एक स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। गोल्ड की बात करेंगे तो गोल्ड ऑब्वियसली अगर डॉलर इंडेक्स ऊपर जाएगा तो गोल्ड जो है नीचे की तरफ गिरता है और यहाँ से सेल साइड सेल साइड का जो ट्रेड है वो एक्टिवेट हुआ। यहाँ से फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट, यहाँ से ऑल्दो थर्ड टारगेट भी हिट कर लिया है, लेकिन यहाँ से थर्ड टारगेट में एंट्री के लिए जगह नहीं मिली क्योंकि हम नेक्स्ट ट्रेड में तभी एंट्री लेते हैं जब मार्केट उस लेवल के पिछले लेवल को क्रॉस कर जाती है। तो ऑल्दो मार्केट ने यहाँ पे सारे टारगेट्स को हिट कर लिया है, गोल्ड काफ़ी अच्छे से रिस्पॉन्स दिया है गोल्ड ने। और तो यहाँ से हम कल के लिए बात करेंगे, लेकिन डॉलर इंडेक्स में देखिए जैसे कि हमने बताया भी था कि अप मूव एक्सपेक्टेड है, सेम अप मूव ही हमें देखने को मिला है, मार्केट ने ऊपर की तरफ का ही मूवमेंट लिया है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें कल के लिए लेवल्स को फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले जितने भी लेवल्स हैं इनको हम ग्रीन मार्क कर लेते हैं क्योंकि अब हमारे डिसिसिव लेवल्स नहीं कहलाएंगे, हमारे टारगेट लेवल्स कहलाएंगे। तो डिसिसिव लेवल्स टाइम पे सबसे पहले हमारे पास 103.038 का लेवल, इसको ब्लैक मार्क कर लीजिए और एक लाइन आप यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए छोटी सी, यहाँ पे मार्केट जो है सपोर्ट ले रही है काफी देर से। तो ये दो लेवल्स हो गए हमारे पास और दोनों में से जो भी साइड ब्रेक होगी उस साइड का हमें ट्रेड देखने को मिलेगा। 102.993 ब्रेक हुआ तो 102.931, 887, ये जोन हमें इग्नोर करना है, छोटा सा एरिया है और यहाँ पे मार्केट गिर कर वापस बाउंस बैक भी कर सकती है, इसलिए 102.887 के नीचे अगर क्लोजिंग भी दे देती है मार्केट तब भी हमें ट्रेड प्लान नहीं करना है। हो सकता है मार्केट यहाँ तक आकर क्लोज दे दे, ठीक है। तो अगर यहाँ तक आकर क्लोज दे देगी तो आपको लगेगा कि सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट हो गया, तो यहाँ पे हमें ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। तो मार्केट कहीं से भी रिवर्स ले सकती है इस एरिया में और अगर मार्केट 102.869 को ब्रेक करती है तब हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा और उसके लिए भी हमें एक लेवल मार्क करना होगा। हमारा लेवल रहेगा 102.797 का।
ये हमारे सेल साइड के ट्रेड्स रहेंगे। 103.038 ब्रेक होता है तो 103.118, 180, 236 ये हमारे बाई साइड के ट्रेड्स रहेंगे। तो डॉलर इंडेक्स में ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पर, हमें का, काफ़ी गाइड कर सकते हैं। गोल्ड की बात कर लेते हैं। गोल्ड काफ़ी नीचे तक गिरा है आज। तो अगर डे के चार्ट पे बात करें तो यहाँ पे वीकनेस भी बनती हुई नजर आ रही थी। अब देख सकते हैं गोल्ड क्वांटिटी में ऊपर की तरफ जा रहा था। लास्ट जो कैंडल बनी है अभी, ये वाली कैंडल वीक कैंडल बनी है, ठीक है। और ये वाली कैंडल पहले लॉन्ग विक कैंडल बनी, फिर वीक कैंडल बनी और आज बेरिश कैंडल बनी है, ठीक है। तो ऑल्दो ये यहाँ पर सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है, इस लेवल पर सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है, तो अगर इसके नीचे क्रॉस कर जाएगी तब तो हमें बहुत अच्छी श्योरिटी हो जाएगी कि मार्केट और नीचे जा सकती है। लेकिन फिलहाल भी अगर हम ओवरऑल व्यू देखते हैं तो गोल्ड हमें थोड़ा सा नेगेटिव होता ही नजर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले हम ग्रीन मार्क कर लेते हैं जो हमने कल के वीडियो में डिसिसिव लेवल्स थे, अब हमारे टारगेट लेवल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अब हमें क्या करना है, हमारे को सबसे पहले एक डिसिसिव लेवल फाइंड आउट करना है। 2158 जो नियरेस्ट लेवल है ये हमारा डिसिसिव लेवल रहेगा। यहाँ से अगर मार्केट रिवर्सल लेती है तो सबसे ऊपर हमें एक ट्रेड देखने को मिलेगा, छोटा सा लेवल देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए मार्केट ने सपोर्ट लिया काफी, यहाँ पे रेजिस्टेंस क्रिएट किया है, तो इसलिए ये हमारा लेवल रहेगा एक फर्स्ट 2165, 2169, 2174। और अगर मार्केट ने 2158 को ब्रेक कर दिया नीचे की तरफ तो 2153, 2148, 2144 ये लेवल्स हमारे कल के लिए टारगेट रह सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि सिल्वर में किस तरह का मूव आया है और कल के लिए क्या एक्सपेक्टेड है। सिल्वर ऑब्वियस सी बात है कि अगर डॉलर नीचे की तरफ ऊपर की तरफ गया है तो सिल्वर और गोल्ड हमारे सेल साइड की तरफ जाएंगे। ये आ, हम ऑलमोस्ट डिस्कस करते ही हैं, हर बार डिस्कस करते हैं कि गोल्ड और सिल्वर जो है वो डॉलर के ऑपोजिट चलते हैं, ठीक है। ऑपोजिट क्यों चलते हैं? क्योंकि अगर डॉलर महंगा हो जाता है तो गोल्ड और सिल्वर की जो डिमांड है, लोग कम खरीदना शुरू करते हैं उसको, उनकी डिमांड कम हो जाती है। और दूसरा रीज़न ये कि जब डॉलर की वैल्यू बढ़ती है तो लोग डॉलर में इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं और वो पैसा कहाँ से निकालते हैं? उन्होंने सिल्वर में यानी कि सेफ इन्वेस्टमेंट ऑल्टरनेटिव में इन्वेस्ट कर रखा होता है, वहां से पैसा निकालते हैं और डॉलर में डालना शुरू कर देते हैं। तो अगर ऑब्वियस सी बात है, अगर मार्केट ट्रेडर्स जो हैं गोल्ड में से पैसा निकाल रहे हैं और डॉलर में डाल रहे हैं तो गोल्ड की जो प्राइस है वो कम होगी और डॉलर की प्राइस बढ़ेगी, ठीक है। सेम चीज़ सिल्वर के साथ भी एप्लीकेबल होती है। यहाँ से 24.46 हमारे लेवल था, यहाँ से मार्केट ने सेल मूव लिया है, और तो यहाँ से मार्केट ने अप मूव लिया, हमारा एक टारगेट हिट किया और मार्केट इसी से ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेती रही है। इसके ऊपर मार्केट ने एक भी क्लोज नहीं दिया। हमारे सेल साइड का ही ट्रेड बार बार एक्टिवेट होता रहा है। यहाँ पर देखिए एक्टिवेट हुआ लेकिन वॉल्यूम बहुत कम थी। यहाँ पर क्लियरली एक्टिवेट हुआ है क्योंकि वॉल्यूम भी बढ़ी है और कैंडल भी हमें बेरिश मिल रही है। देखिए वॉल्यूम जो है एवरेज से ऊपर आई है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से ट्रेड एक्टिवेट हुआ, सेकंड ट्रेड हमें यहाँ से मिला है, इसने भी एक्टिवेट किया। इसके बाद हमारा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड टारगेट भी हिट हुआ और ये जो हमारा लेवल था 24.12 जो मेजर सपोर्ट था इसको भी मार्केट ने हिट किया है। तो XAUUSD ने, XAUUSD ने काफ़ी अच्छे से रिस्पॉन्स दिया है।
सिल्वर फ्यूचर्स की भी बात कर लेते हैं, इसमें भी नेगेटिविटी देखने को मिली है। सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट हुआ यहाँ से, first target second target hit हुआ, मार्केट काफ़ी नीचे तक आई है, लेकिन इतने लेवल्स हमने मार्क नहीं किए थे, बट जो मार्क किए थे एटलीस्ट वो हमारे लेवल्स अचीव हो गए हैं। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं कि कल क्या मूव रह सकता है। XAUUSD से ही स्टार्ट करते हैं। एक डिसिसिव लेवल हमने ऑलरेडी मार्क किया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, एक लेवल और मार्क करते हैं हम। यहाँ पे देखिए सपोर्ट बना है, यहाँ पे रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, यहाँ पे सपोर्ट रहा, सपोर्ट सपोर्ट, यहाँ रेजिस्टेंस। ठीक है, तो ये हमारे लेवल्स रहे हैं और इसको हम जो इमीडिएट अपसाइड का लेवल है इसको भी हम डिसिसिव लेवल में कन्वर्ट कर लेते हैं। बाकी सारे जितने भी लेवल्स हैं उनको हम ग्रीन में कन्वर्ट कर लेंगे, ये हमारे टारगेट लेवल्स रहेंगे। तो अब हमें क्या करना है, एक तो ये लेवल 24.00 का लेवल, इसको थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे ऊपर की तरफ ताकि थोड़ा सा सेफ ट्रेड रहे हमारा। 24.12 टूटता है तो 24.03, 23.95, 23.88 ये हमारे सेल साइड के मूव्स रहेंगे। 24.25 टूटता है तो भी हमें थोड़ी सी वेट करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत छोटा सा जोन है ये, यहाँ पर हमें ट्रेड में एंट्री लेना रिस्की रहेगा। लेकिन अगर आप 15 मिनट के चार्ट पे छोटे से ट्रेड में एंट्री लेकर एग्जिट करना चाहते हैं तो आप वो यहाँ पर कर सकते हैं। बट अदरवाइज अगर 24.28 ब्रेक होता है तो 24.33, 24.39, 24.46 ये हमारे लेवल्स रह सकते हैं अपसाइड के। इनको आप मार्क कर लीजिए। और बात करते हैं सिल्वर की। सिल्वर में भी देखिए छोटे छोटे से ट्रेड्स देखने को मिल रहे हैं हमें यहाँ पर। लेवल्स काफ़ी कंजस्टेड है, यहाँ पर छोटा सा एरिया है और लेकिन ये एरिया में मार्केट बहुत देर तक सपोर्ट रेजिस्टेंस ले चुकी है, इनको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, अभी इस ये जो कैंडल बन रही है इसको क्लोज होने में 52 मिनट्स बचे हुए हैं। मार्केट किसी भी साइड पे जा सकती है। 73,880 ब्रेक हुआ तो 73,753 रहेगा हमारा फर्स्ट टारगेट। इसके बाद हमें एक लेवल यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों रहा है। तो नेक्स्ट टारगेट रहेगा हमारा 73,604, 73,500, 73,317। और मार्केट ने अगर अपसाइड का मूव लिया तो 7431, 74,181, 74,304, तो ऑलमोस्ट डेढ़ सौ से ज़्यादा का पॉइंट्स ही यहाँ पर हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। इनको आप मार्क कर लीजिए, ये हमें कल काफ़ी गाइड कर सकते हैं। बाकी इन केस अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो आप हमारी वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हमारी जो डाटा एनालिसिस की वीडियो है उसको देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि डाटा एनालिसिस जो है हमें एक अच्छा मूव देता है। मतलब आपको पता चल जाता है कि कौन से टाइम फ्रेम पर अच्छा डाटा आने वाला है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने ट्रेड को ट्रैक कर सकते हो और एक बढ़िया मूव कैच कर सकते हो। तो डाटा एनालिसिस की वीडियो को जरूर देखिएगा, साथ में अपने लेवल्स को मार्क कर लीजिए और इसके बाद आप कंप्लीटली प्रिपेयर्ड होंगे कल के ट्रेड्स के लिए। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम प्रॉफिट्स अर्न कीजिए। Okay investor, take care and keep on earning profits. Good night.